हेलो दोस्तों आज का वहारा टॉपिक है वह है steam suit blower नाम से पर चल रहा है steam यानि कि हम इस suit blowing में क्या करेंगे use करेंगे steam का use करेंगे तो हम steam suit blower का बारे पढ़ेंगे suit blower मतलब कि suit को blur करना यानि कि वहां से हटाना ठीक है आप जैसे देख पारे हैं कि हमारे पास सूट ब्लोवर के पुछ इमेज़ भी हैं अंदर हमने पीपिटी में भी एड़ किया है तो सूट ब्लोवर का में मकसद ही होता है कि जो हमारे फरनस में सूट डिपोजिशन हुआ यानि कि हमने फाइरिंग किया फ्यूल फाइर के वैरिस से हिसांवर होता है उस हीट ट्रास पर है जिसके क्या होता है कि अब्हक्री करना और हम घ्र्ण वांघ की और हम चपी है क्योंट हमने को है इस ईपले मचरी सूट हिए हैं कोई है जो फ्यूल फाइरिंग होता है कुर्स मुछ वाइन तो जब भी ऐसे चीज़े डिपोजित होती है तो क्या होता है कि जो मेटल पर हीट ट्रांसपर होना चाहिए वो हीट ट्रांसपर नहीं हो पाता है अगर हम बात करें कि एक हमारे पास वाटर वाल है और उस पे जो डिलेक हीट ट्रांसपर हो रहा है और दूसरा अगर हम बात करें कि वाटर वाल के उपर सूट डिपोजिशन होने के बाद अगर हम हीट ट्रांसपर करें तो दोनों में ब लेकिन दूसरे कैस में क्या है कि एक मीडियम आयाता है तो उसका इक मीडियम क्या करता है उसको प्रिवेंट करता है आप्र चाओता है जिससे के हमारा ही ट्राशल नहीं होगा और हीट ट्रांसफर नहीं होने का रिदन क्या होगा कि वह हीड क्या होगा कि होजाएगी 여 हम अंद इतलो को leurs निस के बाहर वीडियू में Hels闯 में प四ड के थे कहां और हम आप इसका मेंद महाने हया है जैसे कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके अपने वीडियो में तो वह maximum heat utilization नहीं होगा क्योंकि वह heat losses हो जाएंगे ठीक है तो यह क्या करता है कि इनी जो depositions हैं इनको remove करता है अब रिमूव हो जाने के बाद क्या होता है कि हमारा heating surface area में heat transfer बढ़ जाता है और हम जो है फिर क्या होते है maximum heat utilization कर सकते है fuel का जो हम फ्यूल यूज कर रहे है ठीक है तो सूट प्लाइंग अगर definition के बात करें तो कोई complicated चीज नहीं है सूट ब्लाइंग मतलब हम किसी भी तरीके से सूट को remove करना आइधर वह water हो या steam हो या air हो किसी भी medium से सूट को remove करना उसके हिटिंग हीट ट्रांसफर एरिया से इस सर्फिससे जिसके result में क्या होता है कि हमारा जो medium हीट ट्रांसफर सर्फिसस है वह clean हो जाए यह automatic हो सकता है आजकल पहले के जमाने में तो यह लेकिन अभी क्या होता है कि अभी automatic होता है हमने एक command दिया स्टार्ट का और फिर हमारा जो है एक सिक्वेंस होता है सिक्वेंस को फॉलो करते हुए हमारा सूपने स्टार्ट हुए अगर हमारे यह फरनेस है ठीक है तो अगर हमारे ये फरने से तो हम हमारे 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 हमार वार्ट रॉल्स पर तो इसलिए हम क्या करते हैं। चाहले हम सड़ी रहता है करने हों यहां से स्टर्ट करें और चाहले हम सब्सक्राइब यहां से स्टर्ट करें। यही इसी जीज़ को फॉलो करता है हॉ सटा है क्या है क्रोकृ॥ है वह सब्प्रसीजर को फॉलो करते ह् जाते हैं प्रयुज सब्साइब को 14 Fourier को फॉलो करते हुए हम जाते हैं यहाँ समरा भी स्टार्ट entities हम ळाता है तो हमारे यहीं है river सब्सक्राइब कर सकते हैं तो वैसे हुआ ही ऑटमेटिक का हुआ और दूसरा मैनुवल नहीं का हम चाहे तो इंडिजरली किसी भी सुट्प्लाइब करके एक प्रोसीजर के तूरू सुट्प्लेंग कर सकते हैं ठीक है यह डिपेंड करता है सब्सक्राइब करेंग करना की करना क्यों क्यों हैं हैं यह लुच्छा आता है क्या oneself कोनि दिए उसक करता है कि उसके कि देखें फर्नेantal कशन सी से क्या मतलब है उसकी मंठाश का तरुसराइब के सिर्ण हमरे ऐसे नएक आब का हमारे हें लिसमें फ्यूल फाइल किया, उसकी maximum utilization कैसे होगी, फर्नेस के efficiency क्या होगी, तभी बढ़े कि जब हमने जो fuel दिया है, हमारा furnace से क्या काम है, कि जो भी heat हमको मिला, उसको maximum utilize करना, ठीक है, तो तभी होगा, जब हमारा proper heat transfer होगा, तो वो क्या करता है, furnace के efficiency बढ़ाता है, यानि कि हमारा ultimately boiler efficiency बढ़े आती है, दूसरा, reduce waste heat recovery, अभी हम इसी चीज़ को मैं अगर हमने डिसकस भी किया, इसको explain करें कि हमारा जो भी heat transfer होगा, अगर हमारा deposition होता है, अगर वो heat transfer प्रॉपर नहीं होगा, तो सीधा-सीदा क्या बात है, अगर heat transfer नहीं होगा, तो हमारा waste heat recovery, यानि कि हमारा heat losses बढ़ जाएंगे, अभी हमारा heat अगर यहाँ पर प्रॉपर ट्रांसफर नहीं होता है, तो हमारे heat losses बढ़ेंगे, ठीक है, clean and improve heat transfer area, no doubt, हमने शूट भाएंगे, मेरा motor ही होई है, कहाँ हमको, जो हमारा heat transfer area है, उसको clean करना, reduce fuel consumption, fuel consumption क्या होता है, कि अगर हम बात करें, कि लगभग एक, आप बोसे थम रूल है, या फिक calculation हमने किया हुआ है, हमने हो इसकि की हमारे heat transfer के वोपार, ङंजन भाएंगे, वह लगभग धाई乾ट का सबस्थ बढ़ जाता है, यह भी आप बोह साथे कहां, एक थम रूल भी होता है, कि हमारा, लेकि हम measure करने तो नहीं हादे है, हमने measurement कर दो जाता है है अ्हांग में कितना ऐम य८िका।कर पर हम नहीं होता है में तो म Hakun में पता नहीं होता है है लेकिन हम टेंपरेचर उसके साथ उसके साफ़ ते अंधाजा लगा लेते हैंँ या जो एकि दिया हुआ है कहा थाी परसंड बड़ गया है ?? तो अगर हमारा fuel condition बढ़ रहा तो उससे भी हम अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर कितना deposit deposition कितना mm का deposit deposition हुआ है उनिफॉर्मली नहीं होता है यह depends करता है दूसरी बात भी बता दूँ कि यह उनिफॉर्मली नहीं होता है कि हमारा जो पूरा heat transfer area है या फिर हमारा बूल सकते कहाँ furnace में जहाँ पर firing हो रहा है water walls में और दूसरा अगरबात एक उनिफॉर्मली नहीं हो ऐसा जरूरी नहीं है यह depends करता है कि कहाँ पर वो deposit हो जाता है और last में कैसे कैसे वो निकलता है तो हर जगह पर यह अपनी flugas की quantity पर depend करता है जायतर क्या होता है क्योंकि सबस्यादा flugas वहीं पर generate होता है फिर जिर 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 आप बोल सकते कहाँ deposit बढ़ता जाएगा वहां-वहां-वहां से थौसरा कम होता जाता है और बाद में हम निकाल देते है flugas को ठीक है तो reduce flugas side corrosion इसके बार में हमने पढ़ा है कि हाँ water wall side corrosion और flugas side corrosion के बार में हमने डिसकस किया था तो obvious बात है कि हमारा flugas जैसे का हम बात कर रहा है पहले भी कहाँ से vanadium के मात्ता जादा होती है ठीक है flugas में तो यह क्या करता है sodium vanadium क्या करते है कि अगर यह flugas deposit है हमारे water walls के उपर तो क्या करेगा कि यह vanadium pentoxide बनाने के साथ कि क्या करता है कि corrosion करोड करता है flugas side corrosion में आप पढ़ो गया मैंने discuss किया हुए पहले अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आपको याद होगा कि यह क्या करता है कि हाँ जो flugas side corrosion होता है उसके लिए shoot deposition एक major role उसमें अदा करता है कि हाँ जिसके खारण कि हमारा flugaside corrosion होने के chances बढ़ जाते हैं और भी reasons आप उसको बोल सकते कहां और भी क्या क्या reasons होते हैं यह main आपके बोल सकते कहां यह 5 points है और पूछे भी जाते हैं व्योज में क्यों करते हैं तो minimum 5 points आफ लिख सकते हैं next में आए कि इनका कितने type को होते हैं हमें पता है extreme suit blower दो type को होते हैं एक होता है lrsb को हम बोलते है short sorry long retractable suit blower इसमे एक short retractable suit blower भी होता है उसको SRS भी बोलते हैं कि उसकी length कम होती है बट वो work वैसी करता है इससे के lrsb करता है यह depend करता है कहां length wise कि अगर longer उसकी length length लंबी है तो उसको long retractable बोलते है और उसकी छोटी है तो short retractable बोलते है इसकी जो हमारा यह moment करता है यह lance यह क्या होता है कि पहले forward जाता है suit blower करता है यह helical आप देख पा रहे हैं इसको pitch बोलते है इसका भी एक length होता है कि इसकी pitch कितनी होने चाहिए इसकी length wise जी घूमता रहे है इसकी nozzle से steam निकलता रहता है इसका आप देख पा रहे है यहापर एक helical path follow करता रहता है तो यह अपने length wise यह अगर वो long इसकी lance length है लंबी है तो उसको long retractable suit blower बोलते है और अगर छोटी है तो उसको short retractable suit blower बोलते है ठीक है तो यह length wise है और आप देख पा रहे है कि हाँ इसको अदूसरा होता है कि वाल पर mounted होता है वो retractable नहीं करता है कि वह रोटेट करता रहता है जैसा कि आप देख पा रहे है इसमें वो रोटेट करता रहेगा और जो wall है यानिक जो उसका water wall जिसके भी mounted है उसको क्या करता है कि वह clean करता है रहता है बैक जट के थ्रू रोटेट यह भी करता रहता है ठीक है लेकिन wall blower और LRSB दोर में अंतर होता पहले forward direction में move करता है फिर वह backward direction में आता है ठीक है तो उसका time length होता है कि हमने कितने time length के लिए design किया हुआ है कितने समय तक वो रहेगा उसकी speed उसका हर चीज़ है कि particular design किया हुआ होता है अगर हम बात करें कि हाँ travel speed की तो लगबग 0.9 से लेकरके 0.9 से लेकरके हमारा rotating speed करता होता है तो लगबग 9 से लेकर 35 rpm तक होता है ठीक है यह सब है एक exact value आपने बोलते हैं कहां ही है क्योंकि हर बॉलर के लिए हर फरनेस के लिए हर चीज़ अलग-अलग design की जाती है कहां उसकी requirement कितनी है किस type of furnace है सब चीज़े depend करती है सुट बोर में भी तो वह सब ची अगर बात करें तो स्टीम प्रेशर हमारा लेकर 12 से लेकर 18 की तक होता है ठीक है और हम जैसा कि पहले भी बात कर चुके हैं अगर आपको याद होगा तो सुट बोर के बारे में देखा है और भी बहुत सारे परामेटर्स होते हैं कि हांग ट्रेवल स्पीड कितना होता है र तो इन लोसे को क्कीलए करते हैं क्या होते हैं वोगतियों होती है बनिटेशल हमारे लिए बरे ले ऑफवान हम इसके कoria कहने कि यहां घ्र enquक कन करते हैं इसलिए इनको हम हम चीपर आज के बारे में हम बोल चुका हूँ कि हम नेक्स टॉपिक में डिस्कस करेंगे ठीक है जैसा है कि आप देख पा रहे हैं यह यह LRSB का है वैसे ही हम LRSB है इसका हेलिकल हमने डिसकस के कहा है है लिकली करता है लांस जो है फार्वर्ड डिरेशिंग जाता है तर वह रीवर्स में आता है ठीक है एक यहां जहां-पे- इस-फाइड ऑलर में ही यह होता है जहां-पे- यह-वाल पर मॉन्टे होते हैं पलड़ाइस में आधा करें जो हम बात करने के फ्लुगेस नहीं फाइन इन्य निट होता है, तो अब जहां पर यहां पर च्पकने के चांसे रहते हैं, तो वहां पर जो उसके water walls हैं, वहां पर बहुत जादा boar को यह एक क्रोंइ में करते हैं। 3 जो हम बात करें गे कि तो यह हमारा फ्रेंट क्रोंट यह फ्रन पे पर होता है कि यहां तक हमारा पूरा जो हीट ट्रांसफर एरिया है उसको पुरा-पुरा वो कवर करे मेरा हमारी में मक्सद है जो इसकी लैंथ है आपको पता है हमने इसके बारे में पहले डिसकस किया हुआ है कि saturated steam को हम जो नोजल से पास करते हैं तो क्या होता है कि वो superated steam बन जाती है तो ultimately जो हम जो supring करते हैं furnace में वो saturated नहीं बलकि superated steam से करते हैं तो हमें इसमें superated steam extra लेने के कोई जरूत नहीं पड़ती है ठीक है तो क्योंकि lower pressure में जैसे हमको पता है कि हमारा low pressure में environment में छोड़ेंगे nozzle के तुर पास करने के बाद तो हमारा उस pressure पर temperature high temperature के कारण वो superated steam में convert हो जाता है काफी पर इसको discuss किया है कि pressure के कारण हमारा हर pressure पर हमारा क्या होता है saturation temperature different होता है तो जो 18-20 kg pressure पर हमारा saturation temperature है जब हम उसको furnace के अंदर डालते इंजक करते हैं तो वहां पर क्या होता है वह एक superated steam के तरह इंजक करता है और हिट करता है ठीक है और nozzle की वैसे उसकी velocity भी काफी ज्यादा होती है जिससे कि वह काफी कुछ जो वहां पर deposition इसको clean करता हुआ जाता है ठीक है उसके हम parts के बात करें अगर हम LRSB के parts को लेते हैं तो आपको दिख पा रहा है सबसे इसका अगर हम बात करें कि यह जो वाल होता है यह बहुत ही अलग तरह का बोल सकते हैं इसको puppet wall बोलते है आपने पढ़ा होगा सुना भी होगा इसके बारे में हम कभी discuss करेंग डि LRSB आगे की तरफ forward करता है तो हमारा यह puppet wall operate हो आता है और जैसे हम पोजिशन पर आने की यहां से forward होने के बाद home position पर आता है रिट्रेक होंके वह यह बंद हो जाता है तो इसका मकसर यह रहता है कि जैसे ही यह हमारा LRSB आगे की तरफ forward movement करता है यह open हो और जैसे home position पर आये ठीक है तो इसके parts अगर हम बात करें आप देख पा रहा है कि हाँ यह supports हो है हमारा यह main lance है और यह nozzle है जिसमें nozzle में रहते हैं चारो तरफ से निकलती रहते है steam हमारा ठीक है cover plates ही हमारे हुए terminal box motor दो तरह की होती है इसमें अगर आप देखोगे महाँ पर जाकर तो एक rotating motor होती है और एक transfer motor होती है यानि कि हमारे पास इसमें आओंगा हम बात करें कि दो तरह की emotions होती है हमें पता है कि आप जाकर देखोगे तो आपको दो तरह की emotions दिखेंगे पहला क्या होता है रोटेटिंग यानि कि इस lance है उसको rotate करता रहता है आप अपने पिछले diagram में दिखा थे क क्योंकि वह helical path follow करता है यानि कि रोटेट होता रहता है तो एक motor क्या करेगा उसको rotation प्रोवाइड करेगा और दूसरा motor जो है उसको transfer motion यानि कि forward और उसको फिर backward moment प्रोवाइड करता है ठीक है और इनके बीच में एक limit switch होती है ताकि वह हो कि हमें इस length के बाद यानि कि यहा तक वह forward motion करेगा और जैसे ही limit switch को touch करेगा वो फिर से reverse motion के तरफ आएगा और एक reverse में इसकी limit switch होती है जिसको कि वह जैसे ही वह वहाँ पर touch करता है वह वहाँ पर stop हो जाता है तो दो limit switch के बीच में यानि कि हम बात करें कि जितना हमको travel distance चाहिए वो दो limit switch के बीच का distance होता ह है अगर आपको वहाँ पर आप जाओगे LRSP आपको दिख जाएगा limit switch forward और reverse का यानि कि हमारा जो forward का जहां तक maximum length travel करेगा और यतना length यानि कि reverse में यतना length travel करता है तो वह उतनी ही length furnace के अंदर forward moment करता है तो यह हमारा दो limit switch decide करते है इसके moment को ठीक है अगर इससे आगे जाता है या फिर इससे पीछे आता है तो हमारा motor trip होने के चांसे से बढ़ जाते है क्यों कि वहां तक उसके बाद हमारा restrictions होते है motor के अंदर कहां over travel ना करे और या फिर हमारा बीचे back ना हो ठीक है इन सब के अलावा आप देख पाने है पार्ट से इक में एक और चीज होता है कि किसी region से trip हो जाता है तो back में पीछे में एक net type का आप देखोगे arrangement वहां पर राता है आप किसी भी baller operator से जाकर पूछेगा उससे क्या करते है कहां उसको हम वहां से reverse portion मिलाते हैं क्या होता है कि सूट प्लोर किसी भी case में furnace के अंदर ज्यादे दर तक ने रहना चाहिए अगर अगर किसी भी region से x y z region से कोई भी region से होता है या तो trip हो जाए या over travel हो जाए ठीक है अगर वह हमारा suit blower reliance जो है यह जाकर furnace में अटक जाता है तो हम पीछे जो होता है nut की message उसको बोलते हैं और उसको हम फिर retract करते हैं कि उसका hand wheel होता है उसमें फसा करके गोल गुमा करके आ कि हमारा जो है यहाँ पर deformation न हो अगर यह अंदर रहता है high temperature area में तो इसके bend होने के chances बढ़ जाते हैं तो हमारे यह रहता है precaution रहता है कि हाँ उसको suit blower करते में ध्यान देते हैं कि हमारे कभी भी किसी भी condition में suit blower furnace के अंदर ना फस है ठीक है यह हमारा reason हुआ अगर हम बात करें कि इसके और topic के बारे में तो procedure हमें पता है फिर भी हम discuss करेंगे कि open all drain valve of suit blower to drain out अगर हम बात करते हैं पहले drains को open करते हैं इससे कि हमारा temperature steam temperature reach करता है क्योंकि suit blower कुछ durations में करते हैं तो उस duration के बीच में हमारा क्या होता है कि ऐसा होता है कि एक temperature आने के बाद भी drain खोल क्या होता है कि वहां से हमारा को कि अगर वहां condensate जमा है तो क्या होगा कि वहां से जब steam charge करेंगे तो फिर से hammering के chances बढ़ जाते हैं क्योंकि temperature difference की करना है तो हम drain खोलने के बाद क्या करते है कि temperature एक चीफ कर लते हैं 200-200 degree centigrade जितना भी हमारा design suit blower के लिए दिया गया है उस temperature क पर चीफ करते हैं फिर assuration valve open करते हैं उसके बाद क्या करते हैं हम हम drain को close करने के बाद फिर से हम सूट blank जब procedure हमारा या तो automatic procedure auto mode में स्टार्ट करते हैं फिर हमको जैसे हमें manually start करना है उसको manually start कर सकते हैं ठीक है यह हमारे लग बगस हम एक चीज़ और जहां रहते हैं कि प्रिशर इंजेक्ट करते हैं फरनेस के अंदर तो चांसे होता है कि हम मतल़ वो डिस्टर्ब होने का ड्राफ ठीक है तो हम क्या करते हैं तो हम प्रिशिप प्रिशर हम इंजक्ट कर रहे हैं उसका effect ना पड़े और दूसरी बात कि यह सूट ब्लोई जो हमारे लाइन होती ह अगर प्रिशर होता है तो वह सेफ्टी वाल पॉप अपकर करके उसके लाइन को डिपरसिर कर दे तिक प्रिशर को कम कर दे और जो अप्रेटिंग पर से नहीं तक ऑप्रेट हो ती एक हम बात करते हैं कहां बेसिक फंक्शन हुआ शूट ब्लेंग का कैसा क्या होता है हमने आपको काफी कुछ मिला होगा सीखने के लिए और भी बहुत सारे चीज है सूट ब्लेंग में हम आगे भी डिस्कुस करते रहेंगे तब तक मिलते अपने नेक्स्ट टॉपिक में थैंक यू सो मच बाबाए